नमस्कार आप देखना है खबर मेडिया को सुलजाने जा रहे हैं जी हाँ आपको बता दे सुसान सिंग राजपूत का केस दिन पर दिन पेचीता होता जा रहा था इस केस में सबूत ना मिल पाने की वज़े से ये केस अभी भी दबा हुआ था लेकिन इसी भी सबसे बड़ी और चीरती हुई खबर सामने निकल कर आ रही है कि परधान मंतरी मोदी ने सुसान सिंग राजपूत केस को लेकर अभी हाली में एक मिटिंग की है जी हाँ सोसल मीडिया पर ये खबर बहुत तेरी से वाइरल है और इसमें कई तरह के दावे किये जा रहे है और कहा जा रहा है कि आने बाल दिनों में आप सुसान सिंग राजपूत के केस को सुलजाने के लिए परधान मंतरी मोदी ही हर संभव परयास करने वाले हैं तो कैसे देश के परधानमंतरी मोधी को अचानक से सुसांत केस की याद आगई, और कैसे परधानमंतरी मोधी ने ठान लिया है कि बॉली वुड़ वालों को हमेशा हमेशा के लिए सुधार देना है, पूरी जानकारी मैं आप सभी को इस वीडियो में दूंगा, आपको बता अभी भी कोई ना कोई की रफ्तारिक केंद्रिय एजेंसी कर रही है लेकिन बावजुद इसके एक केस तुलज नहीं पाया है इसका मतलब यह है कि इस केस में अभी बहुत सारी बाते हैं जो की छुपी हुई है और इसी वरे से परधानमंत्री मोधी ने खबर यह है कि जहां एक मेटिंग की है जिसमें बालीवुट के मुद्दो को लेकर डिसकसन चला है परधानमंत्री मोधी ने साफ कहा है कि जो भी गलत करेगा उसको जिल के पिछे जाना ही पड़ेगा तो वहीं सुसान सिंग राजपूत केस में भी ऐसा लगता है कि परधानमंत्री मोधी ने अपनी नजरे डाली है और तभी देखने को मिल रहा है कि NCB की टीम ने इस केस में अपनी चानवीन और भी ज़्यादा तेज कर दी है NCB की टीम ने अभी हाली में एक सक्स की गिरबतारी की है जिसके बाद ये माना जा रहा है कि अब सुसान सिंग राजपूत का केस बहुत ही जल्द सुलजने वाला है और सुसान सिंग राशपूत के कातिलों को बहुत ही जल एक बार फिर से सलाखों के पीछे जाना पड़ेगा और मुझरीमों को वो सजा मिलेगी जिसके वो असलियत में हकदार है मैं आपको बता दो जिस समय सुसान सिंग राशपूत का केस सामने आया उसके बाद राशकुंदरा और फिर आर्यान खान का केस सामने आया इसने पूरी तरह से बॉलीवूट की सचाई सामने ला दी और दिखा दिया कि बॉलीवूट वालों का असली चेहरा अखिर में है क्या और इसके बाद लग रहा है कि अब इस केस में और भी कई सारे बड़े सबूत आने वाल दिनों में मिलेंगे जिसके बाद ना सिरफ ये केस सुलच जाएगा बलकि सुसान सिंग राजपूत के मुझरिम भी जेल जाएंगे और जिन लोगों ने बॉलिवुड में रहके और नैपोरिजन जैसा काम किया है या फिर कोई भी घिनोना काम किया है उन सभी की अब बोलती बंद होगी और सभी को आप बहुत जल्द सलाखों के पीछे एक बार फिर से देखेंगे आपको बता दे साल 2021 में कई सारे ऐसे सेलिविटी रहें जो की बॉलिवुड से सिधा सिधा जेल का सफर कर चुकी है और इसके बाद 2022 में भी ऐसे होने की उम्मीद जताई जा रही है और कहा जा रहा है कि 2022 में भी बहुत सारे बॉलिवूड सेलिविटी के कालेक चिठे सामने आने वाले हैं क्योंकि ये बॉलिवूड जैसा दिखता है एक्चुल में वैसा है नहीं और अभी भी बॉलिवूड को लेकर कई बड़े खुलासे होने बाकी हैं जिस पर परधानमेंत्री मोधी ने डिसकसन किया है और आने वाल दिनों में ये सभी खुलासे आप सभी के सामने होंगे तो यही था वीडियो में वीडियो को लाइक करना इसे सियर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना धन्यवाद